आज का दिन बहुत खास है प्रबास फैंस के लिए जी हाँ जहां एक तरफ कनपपा का टीजर रिविल हुआ है तो दूसरी तरफ कलकी के सौंग का अनौसमेंट हुआ है एडाइमर्स से इन दोनों का बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे प्रबास फैंस जी हाँ जहां एक तरफ कलकी के फ़र्स सौंग को लेकर बहुत बड़ा सप्राइज दिया है मेकर्स ने एक पोश्टर के साथ तो दूसरी तरफ कनपपा के मेकर्स ने टीजर रिविल करते हुए बहुत बड़ा कनप्यूजन पैदा कर दिया है प्रबास के रोल को लेकर तो चले बताते हैं आपको कि कब आएगा कलकी का एं मच अवेटेड सौंग किस तरीके से इस सौंग बहुत ही खास होने वाला है इंडियन सिनेमा के लिए और इसे के साथ कनपपा में प्रबास का रोल आखिर क्या होने वाला है इस सब के उपर डिटेल में बात करेंगे तो दो बड़ी ऑफिशल अपडेट्स आई है तोरों में आज जो प्रबास का अवतार दिखाए दिया है ना वो बिल्कुल डिफरेंट है जिससे फेंस काफी हैरान हो गए है जहां एक तरफ कलकी 2898 AD के फर्स सौंग का बहुती बड़े पैमाने पर अनौस्मेंट हुआ है तो सब को काफी हैरान कर दिया है बहुत बड़ा सप्राइज दिया है मेकर्स ने इस पोश्टर के साथ जी हां इस पोश्टर में प्रबास और सिंगर दलजीत दिखाए देते हैं और वो भी पंजाबी स्टाइल में अब प्रबास को इस तरीके से पगड़ी में पंजाबी स्ट जी हां सिफ कलकी 2898 AD मुवी ही बिगेस्ट मुवी नहीं होगी इंडियल सिनेमा की बलकि इसके जितने भी कंटेंट आएगे न वो टीजर होगा ट्रेलर होगा या फिर सॉंग ही क्यों नहीं हो यह सबसे बड़ा होगा जो आज तक इंडियल सिनेमा में कभी नहीं देखा होगा अज जिस तरीके से पोश्टर ने सबको चौका दिया है ना गाना इससे भी कई हटके आने वाला है जो बहुत बड़ी सप्राइज होगा फैंस के लिए मैं तो बहुत ही एक्साइटेड हूँ इस सॉंग को लेकर दलजित की आवाज को लेकर और इसे के साथ साथ प्रबास के अवतार को लेकर अब बात करते हैं कनपपा की तो आज कनपपा का टीजर रिवील हुआ है जिसकी डूरेशन है वर्ड मेट 40 सेकंड रियल लाइफ स्टोरी पर बेस्ड होने वाली है ये मूवी जो शिव जी के सबसे बड़े भक्तों में से एक कनपपा की जिवनी पर बेस्ड होगी टीजर की शुरुआधी होती है चावल से बने शिवलिंग की जहाँ पर कनपपा उनकी पूजा कर रहे होते हैं और ओम नमश शिवाई का जाप करते हैं तो टीजर से जो कुछ भी कहानी थोड़ी बहुत समझ में आती है वो ये है कि बेजिकली एक फोरेस्ट ट्राइप का इलाका है जहाँ पर दो ग्रूप है एक ग्रूप का सरदार है कालमुक और कालमुक का जो भाई है वो 50 लोगों के साथ वायू लिंग को लूटने गया है और 50 लोगों के साथ इस कालमुक को भी एक ही इंसान ने मारा है जब कालमुक को ये पता चलता है तो वो बिलीव नहीं कर पाता कि मेरे भाई को 100 लोग मिलकर भी नहीं मार सकते तो उसको किसने मारा सामने कितने आदमी थे और फिर वहाँ होती है विश्णु माचु की एंट था वो प्रबास की 5 सेकंड से भी कम वाली एंट्री जहां सिर्फ उनकी दो आखे दिखाए देती है मस्तक पर त्रिपून और तिलग बस यहीं जलक काफी थी उनकी रॉंक टे खड़े करने के लिए मैंने खूद 20 से 25 बार इस सीन को रिपिट करकर के देखा है फिर भी मन न इस टीजन ने और खास करके प्रबास की एंट्री ने जहां एक तरफ फैंस की excitement बढ़ा दी है तो दूसरी तरफ confusion भी पैदा कर दी है क्योंकि सीव जी के रोल में तो यहां पर अक्षे कुमार दिखाए देते है तो प्रबास का रोल इसमें क्या है बई बहुत ही confusion है बट मै मेरे ब्रदर प्रबास मतलब की मेरे नहीं विश्णु माचु के ब्रदर प्रबास का इसमें लीड रोल है तो अब excitement यह है कि जिस आखे त्रिपुन और तेलक के अवतार में हमें प्रबास दिखाए दिये है इस टीजर में तो उनका रोल कैसा होगा इस मूवी में तो इगल सो इगली वेटिंग फोर कनपा नेक्स वीडियो कंटेंट और अफकोर्स कलकी 2898 एडिस फर्स सॉंग वैसे आपको कनपा काई टीजर कैसा लगा और कनपा के लिए आप कितने excited है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए ऐसे प्रिट के लिए हमारी शनर को प्लीज सब्सक्र रिखीगा जै हिंद